Hello everyone, कैसे हैं सब लोग? A very good afternoon. I am your mathematics coach Manish Kumar Suman. आप सबका स्वागत है हमारे JEE Adda247 के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पे। सो, जैसा कि आप थंबनेल में देख रहे हैं, अनाउंसमेंट फॉर JEE 2023, 2023 के लिए हमारे तरफ से बहुत बड़ा अनाउंसमेंट आप सबों के लिए। Numerous number of messages I was getting from the students. वैसे स्टूडेंट जो 11th से 12th में मूव किए हैं उन्हें मैथमेटिक्स में काफ़ी समस्याएं हो रही हैं, होती भी है, लाजमी है, क्योंकि शुरुआती आपका जो चैप्टर है मतलब फंक्शन, उसे समझने में काफ़ी कठिनाई होती है। वैसे आ, आप लोगों ने बोला था थोड़ा हम लोग लेट हो गए हैं, लेकिन कोई बात नहीं, जब जागा तभी सवेरा। कहने का मतलब हमारे पास बहुत समय है। पूरी मैथमेटिक्स, फिजिक्स और केमिस्ट्री आपकी हम यहाँ तैयार कराएंगे और वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट। ये यूट्यूब पे चलेगा, कहीं कोई परेशानी नहीं है। जो भी समस्याएं आपकी होगी आप समस्याओं को यहाँ लिख देंगे। वीडियो के लास्ट में आप कमेंट करके बताएंगे कि सर इस टॉपिक में ये समस्याएं हैं, तो उस टॉपिक्स को ज़्यादा प्रायोरिटाइज करके उसको ज़्यादा इंपॉर्टेंस दे करके चीज़ें आपको क्लियर कर दी जाएंगी। अब सवाल है कि how should we plan, like first question is कि हमारा एलेवेंथ का बहुत सारा बैकलॉग है। सेकेंड क्वेश्चन is कि एलेवेंथ बैकलॉग नहीं, समझ में ही नहीं आ रहा था, हमारे पास अब हौसला ही नहीं बचा है। थर्ड क्वेश्चन is कि जो टॉपिक छूटे हैं उसको पहले करें या ट्वेल्थ जो चल रहा है उसको करना शुरू कर दें। फोर्थ क्वेश्चन is कि कौन से सबसे अच्छी बुक होगी, वो तो समझ में ही नहीं आया सर, एलेवेंथ में तो ऐसे ही गुजर गया, पता ही नहीं चला कि which book should I prefer. क्या वो बुक्स होने चाहिए या आ, किसी इंस्टीट्यूट जहां आप पढ़ रहे हैं उसका आ, सिर्फ स्टडी मटेरियल होना चाहिए या फिर कोई और अन्य source. The last but the most important, sir ये जो यूट्यूब ऑनलाइन प्लेटफॉर्म से हम सहायता लेते हैं वो किस हद तक हमारे लिए हेल्पफुल होगा, बेनिफिशियल होगा? Should I continue taking help from the YouTube? इन सारे सवालों का जवाब आपको इस वीडियो में मिलने वाला है। उसके पहले आप सबों से मैं गुजारिश करूंगा कि अपने अपने ग्रुप्स में, अपने अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिए। Let this event be very great event. आप सारे बच्चों का जो भी सवाल है एक एक करके पूछते जाएंगे। I will start discussing about it one by one and in detail I will discuss about the strategy which I am going to opt for you all. JEE 2023 के लिए जो भी विद्यार्थी 11 से 12th में मूव कर रहे हैं उन सारे बच्चों के लिए, उन सारे स्टूडेंट्स के लिए uh, क्या प्लानिंग होनी चाहिए। बेसिकली इसमें हम बात करेंगे मैथमेटिक्स का। In this video I will talk about the mathematics plan कि किस तरीके से आपको प्लान करना चाहिए मैथमेटिक्स के लिए, ठीक है। रेडी बेटा? Very good afternoon Shubham, Dipendra, Anil, Akash. चलिए <clears throat> आप अगर बात करें मैथमेटिक्स में तो सबसे पहले हम ले लेते हैं कैलकुलस। ये कुछ ज्यादा ही हो गया। कैलकुलस में आपके पास जब शुरुआत होता है तो दो हिस्सा है आपका, डिफरेंशियल कैलकुलस और इंटीग्रल कैलकुलस। आराम से समझना, पूरा आपका डिटेल मैं बता दूंगा। Differential calculus, integral calculus. First part में हम लोग सिलेबस की बात करेंगे, फिर पॉइंट वाइज एक एक करके स्ट्रेटजी क्या होना चाहिए। इंटीग्रल कैलकुलस, डिफरेंशियल में जो जहां सबसे बड़ी समस्या शुरू होती है आपका, यहां पर शुरुआत होता है रिलेशन एंड फंक्शन। यहीं पे आप फंसने लग जाते हैं। फंक्शन आपको पूरा फंक्शन नहीं करने देता है, पूरी तरीके से आप यहां पर चित्त हो जाते हैं। तो ठीक है, फंक्शन हो गया। दूसरी बात हो गई आपकी लिमिट, फिर आपका LCD, limit continuity and differentiability, differentiation, फिर आपके पास है आपका एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव। ये आपका हो गया पूरा का पूरा डिफरेंशियल कैलकुलस। यहां पर बात करें, यहां पर बात करें इंटीग्रल कैलकुलस में indefinite integration, definite integration, area under curve and differential equation. अब आप पूछ सकते हैं सर कितने दिनों में ये समाप्त हो सकता है, in how many days can be finished off, मतलब ये सारी चीजें अगर बात करें कैलकुलस के लिए तो कितने दिन में समाप्त हो सकता है। मैं आपको मोटा मोटी एक रफ आइडिया देता हूं। अगर आप 25 दिन के आसपास, मतलब पूरे आराम से, तसल्ली से, पूरे कॉन्सेप्ट को समझते हुए, हर तरीके के सवालों को बनाते हुए, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को कवर करते हुए, IIT JEE advance के लेवल को कवर करते हुए, सारी चीजों को ध्यान में रखें तो 25 से 30 दिन आप ले लीजिए यहां पर। अब किसी तरीके से कोई ऐसे ही उड़ा दे 20 दिन में, 10 दिन में, तो आपको, क्योंकि इसमें ग्राफ भी है, ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ ग्राफ भी है, बहुत सारी चीजें यहां पर है। इंटीग्रेशन में किस पे ज्यादा क्वेश्चन आता है sir? Okay, I will answer that question also. आप अपने डाउट्स को वहां रखते रहिए, ठीक है। लिमिट, कंटिन्यूटी एंड डिफरेंशियलिटी मिला करके ऑलमोस्ट लिमिट रख लीजिए 7 दिन 8 दिन आसपास, और यहां पर आप 5 और 5 10 7 17, मतलब 15 से 20 दिन यहां रख लीजिए।
ठीक है। डिफरेंशिएशन आप दो से तीन दिन more than sufficient. Application of derivative बारह से पंद्रह दिन। देखिए मैं पूरा खुल करके, जिन्हें होता है पूरे खुल करके हम बात कर रहे हैं, तब कितने दिनों के लिए आपका ये सिलेबस है। लेकिन अगर इसके बावजूद आपके साथ अगर कुछ अन्याय होता है, धोखा होता है, तो आपको अपने हित में अपने लिए डिसीजन लेना चाहिए। किसी भी हालत और सूरत में you do not stick with plan जो कि आपको बर्बाद करने पे तुला हो, क्योंकि वैसे केस में आप वाकई में परेशान हो जाएंगे और आपको लगने लगेगा कि उसके बाद क्या करें। At the end you will not be in a position to correct your mistakes. So corrective measures जो आपको होना चाहिए शुरुआत में ही आपको ले लेना होगा। ये आपके नंबर ऑफ डेज काउंट करते जाएंगे। यहां पर आप मान लीजिए ऑलमोस्ट मान लेते हैं हम दस दिन दे देते हैं, यहां भी आपको दस दिन दे देते हैं, यहां पर आपको तीन दिन बहुत है, यहां पर आपको पांच से सात दिन बहुत है। दस दस बीस बीस दस तीस मान लेते हैं, तीस यहां पे, तीस यहां पे, बीस और पंद्रह और तीन अट्ठारह, कितना हो गया चालीस तीस सत्तर, सत्तर तीस सौ। तीन महीने में ये पूरा खत्म, तीन महीने के आसपास में पूरा खत्म, मतलब around three months will be more than sufficient. तीन महीने ले लेते हैं, साढ़े तीन महीने ले लेते हैं, अगर आप लगे रहे तो मई जून जुलाई में ये पूरा खत्म। उसके बाद जो मोटा मोटी आपका सब्जेक्ट बचता है, मोटा मोटी बचता है वेक्टर, ये सारे सात सात दिन के कोर्स हैं। सात दिन, एक सप्ताह एक खत्म, दूसरा सप्ताह दूसरा खत्म, तीसरा सप्ताह तीसरा खत्म। मैट्रिसेस डिटर्मिनेंट दस दिन ले लीजिए, matrices and determinant. Probability, probability मतलब सात सात दिन सब है, सात दिन will be more than sufficient, ten days का अबाउट, यहां पर सात दिन ले लीजिए। और आपका लीनियर प्रोग्रामिंग प्रॉब्लम, और कुछ बचता है तो बताइए, और कुछ बचता है तो बताइए। देखिए एकदम पूरा डिटेल्ड आपके पास हम रख रहे हैं। अब आप मुझे ये बताइए कि ये जो डिस्कशन है, ये जो प्लानिंग है, अगर आप सारे बच्चे लेकर के चलते हैं तो इधर मतलब नब्बे सौ के आसपास था, सात सात चौदह सात इक्कीस, तीस दिन इधर, तीस दिन इधर, मतलब एक सौ तीस दिन, यानी चार से पांच महीने में अगर हर दिन बिना रुके, बिना थके, बिना किसी आ, मतलब उसके आ, एक भी क्लास स्किप किए हुए अगर हर दिन हम बात करें तो ये कर सकते हैं, राइट। अगर इसके जगह पर यह किया जाए कि मैथमेटिक्स की क्लास मान लिया जाए एक दिन में तीन घंटे की हुई, यानी एक एक घंटे की तीन दिन की क्लास एक जगह करा दी है, तो बाकी दो दिन आप पूरा रगड़ करके अपने तरीके से मेहनत कर रहे हैं, प्रैक्टिस कर रहे हैं। देर आर टू वेज. एक है कि आपकी हर दिन क्लासेस लगाई जा रही है, लगाई जा रही है, सिलेबस भगाया जा रहा है और आपको सेल्फ स्टडी का मौका ही नहीं मिल रहा। इफ अगर सेल्फ स्टडी का आपके पास मौका नहीं है, if you are not devoting your time by yourself कि अपने से खुद से सोचना है, अपने से सवालों को प्रैक्टिस करनी है, अपने स्तर से सवालों पे अटैक करना है, then at the end of the day ये फ्रूटफुल नहीं होगा। आपका मेहनत वो रंग नहीं लाएगा जो आप सोच करके कर रहे थे।
ओवरऑल अगर आप डिटेल में बात करें, हर दिन के क्लासेस को काउंट करते रहें, हर दिन के कंट्रीब्यूशन को गिने, तो इससे ज्यादा आपको नहीं चाहिए। मतलब कहा जाए तो 130 दिन, अगर एक एक घंटा की बात करें, एक एक घंटा one hour class, 130 days, 130 days will be more than sufficient to finish off your syllabus. More than sufficient will be funny, uh, uh, more than sufficient. This many days will be more than sufficient to finish off your syllabus. Yes, everyone, do you agree? जो बच्चे जो बच्चे लग रहा है कि नहीं सर हम सहमत है, बहुत अच्छी अच्छी बातें, आप सारी बातें करने वाले हैं आपके साथ। अब हम यहां पर JEE Adda247 हमारी टीम आपके लिए क्या करेगी, मैं मैथमेटिक्स में बात कर रहा हूं तो मैथमेटिक्स में क्या ये जो कह रहा हूं ये करके चलेंगे हम, क्या उन सारी चीजों पे चर्चा होगी। 130 दिन के आसपास लमसम, मैं सारी चीजें लमसम लेके चल रहा हूं, अबाउट this रहेगा, 10 दिन आगे 10 दिन पीछे, इस तरीके से बातें हो सकती है। सर ऐप चैप्टर <coughs> ओके ठीक है ठीक है ठीक है, ये भी सही है। आकाश जोत कह रहे हैं कि सर आप आ, हर आ, मतलब चैप्टर का कॉन्सेप्ट बता दीजिए, प्रैक्टिस हम करेंगे। बहुत अच्छी बात कही आपने कि अगर तरीका क्या होना चाहिए, बेस्ट वे टू स्टडी। देखिए अभी जो बच्चे ट्वेल्थ में, इलेवेंथ से ट्वेल्थ मूविंग है, इलेवेंथ से ट्वेल्थ मूविंग है, इलेवेंथ टू ट्वेल्थ मूविंग, उनके लिए बहुत ही सुनहरा मौका है कि आप अभी उन सारे बच्चों को, आप अपने सारे दोस्तों को बोल दीजिए कि अगर आपके अपनी तैयारी बहुत बेहतरीन करनी है, एकदम उच्च स्तर का करना है, तो आप JEE Adda247 पे आइए। विश्वास कीजिए हमारा आपके पास प्लेलिस्ट भी पड़ा हुआ है, आप जाकर के देख सकते हैं। जो प्लेलिस्ट जहां से शुरुआत नहीं हुई है, मतलब जो प्लेलिस्ट पड़े हुए हैं जैसे एप्लीकेशन और डेरिवेटिव, आप जब पढ़ेंगे उसको अपने आप आपको लगेगा कि क्या क्वालिटी डिफरेंशिएशन पूरा पढ़ाया हुआ है। आप जब देखेंगे उस वीडियो को तो लगेगा कि मैथ्स क्या होता है, मैथ्स कैसे पढ़ना चाहिए, right way, right approach to study mathematics क्या कहते हैं, वो आपको उस वीडियो में देखने को मिलेगा। ठीक है ठीक है। अब अब यहां पर आइए, बेस्ट वे टू स्टडी। सबसे पहली बात है कि आप क्लास कहीं से ले रहे हैं, मतलब आप सपोर्ट सिस्टम आपका क्या है, सपोर्ट सिस्टम आपका क्या है, तो एक सपोर्ट सिस्टम आपका होना चाहिए from where you are getting the guidance, right direction कि किस तरीके से पढ़ना है, किस टॉपिक को जितना क्या फोकस देना है, ये सारी बातें एक बात हुई। दूसरी बात है कि आप मटेरियल कहां से इस्तेमाल करते हैं, मटेरियल मतलब आप स्टडी मटेरियल की बात करें, स्टडी मटेरियल की बात करें तो ये कहां से आप रखते हैं, किस क्वेश्चंस को ज्यादा बनाते हैं। फिर दूसरी बात है प्रैक्टिस। प्रैक्टिस का मतलब क्या होता है? प्रैक्टिस का मतलब क्या होता है? प्रैक्टिस का मतलब क्या होता है? आप प्रैक्टिस किसको कहते हैं? मतलब आप जो क्लास में करवाया गया 10 क्वेश्चन और 5 क्वेश्चन आपको डीपीपी के रूप में दे दिया गया कि आप बना के आइए, उसे प्रैक्टिस कहते हैं। नहीं, जब टॉपिक मेरा जो मतलब मुझे जो जानते हैं उन बच्चों को पता होगा, मैं जब तक क्लास चल रहा होता है, लेट सपोज आपका वेक्टर का क्लास चल रहा है, तो वेक्टर का जब चल रहा है तो उस समय जो बना रहे हैं वो प्रैक्टिस नहीं हुआ, आप कंप्लीट कर लिए, वो चैप्टर हो गया, उस चैप्टर के कंप्लीशन के बाद आप 100-150 क्वेश्चन बनाते हैं, वो प्रैक्टिस में आता है। क्योंकि जब आप पूरी पढ़ लेते हैं तब उन सारे कॉन्सेप्ट को एक साथ रिलेट करके, एक का दूसरे कॉन्सेप्ट में एप्लीकेशन, दूसरे का तीसरे से मिक्सचर करके तब सवालों को, क्योंकि जब बिगिनिंग में आपको सिखाया जाता है वहां पर आपके साथ क्या होता है कि भाई ये टॉपिक अभी पढ़ रहे हैं तो इसी का सवाल होगा, दूसरे के साथ मिक्सिंग नहीं है, तो मिक्स करके जब सवाल फ्रेम होगा वो कहां से आएगा। So practice is something like after completion of that topic. मेरा एक कहा हुआ सेंटेंस है जो मैं हमेशा बच्चों को कहता हूं कि जब आप टॉपिक पढ़ रहे होते हैं, खत्म हो जाता है तो आप कहते हैं खत्म हो गया, वो खत्म हो गया, मतलब वो टॉपिक खत्म हो गया। और मैं कहता हूं वो टॉपिक शुरू हो गया। क्यों? क्योंकि उसके पहले आप उसे नहीं जानते थे, अब उसके बारे में जान गए, मतलब वो अब आपकी जिंदगी में शुरू हो गया, इसके सवालों को आपको बनाना है। वो खत्म नहीं होता है, वो शुरू हो जाता है, वो शुरू हो जाता है। तो ये आप समझिएगा, ठीक है, ठीक है, ये आप समझिएगा, राइट। अब प्रैक्टिस के साथ साथ <clears throat> यहां पर एक है सबसे ज्यादा सेल्फ स्टडी। अगर हर दिन, अगर हर दिन जो सबसे बड़ी गलती है, जो सबसे बड़े तबके का, मतलब एक बड़ा तबका जो है इस समस्या से जूझ रहा है कि सेल्फ स्टडी के लिए समय ही नहीं निकालते। ट्रस्ट मी ऑन this, आप सहमत भी होंगे, आप में से बहुत सारे बच्चे इस बात से सहमत होंगे कि एक बड़ा तबका जो है, large number of students are not able to devote time for self study. सिर्फ कभी इधर जा रहे हैं, कभी उधर जा रहे हैं, कभी यहाँ उम्मीद कर रहे हैं, कभी वहाँ उम्मीद कर रहे हैं, हर दिन बैग उठा रहे हैं, क्लास जा रहे हैं, या हर दिन यूट्यूब खोल रहे हैं, कुछ ना कुछ सुन रहे हैं, कभी इनका सुन रहे हैं, कभी उनका सुन रहे हैं। सी, अब आप इस जगह पे, इस समय पे, ऐसे स्तर पे पहुंच चुके हैं जहां के बाद आपको आपका जो समय का बर्बादी है वो नहीं करना चाहिए। You can't afford losing your time, क्योंकि अगर आपने ये किया तो आप अपने लक्ष्य से दूर होते जाएंगे। तो स्टिक विथ समवेयर, जहां भी, मतलब वैसे कोई भी जगह, जो भी जगह आपको लगता है वैसे जगह पे आप टुक टिक जाइए, रुक जाइए, जहां से आपको लगता है कि मेरी तैयारी बहुत अच्छी हो रही है। अगर आपका वो किसी संस्थान में आपने एडमिशन ले ले रखा है और आपको लगता है कि बहुत अच्छी चल रही है तो सिर्फ वहां पढ़िए। अगर सपोर्ट के लिए कहीं कोई वीडियोस देखना है तो 10 जगह पे नहीं देखना है, किसी एक जगह पे देखना है।
मान लिया आपको एक जगह पे दिख रहा है, वाई जगह पे दिख रहा है, you are I mean I mean you are learning, you are getting benefit from Y जगह, तो आप उसी जगह से देखिए, कहीं कोई दिक्कत नहीं है। अगर आपको लग रहा है JEE Adda247 पे हमें सपोर्ट पूरा मिल रहा है, बहुत अच्छे से तरीके से समझ में आ रही, और क्या चाहिए, तो यहीं पे आप रुकिए, कहीं ज़्यादा देखने के, क्योंकि उससे समय की बर्बादी होती है। हम सारे बच्चों को यहाँ पर कहेंगे कि सेल्फ स्टडी के लिए समय जरूर निकालो बेटा। सेल्फ स्टडी एक ऐसा आ, मतलब आ, यंत्र है कह सकते हैं, एक ऐसा जादुई ताकत है जहां से आप अपने भविष्य को पूरी तरीके से कायाकल्प कर सकते हैं। मतलब पूरे भविष्य जो आपका लक्ष्य है उसको आप अपने पक्ष में कर सकते हैं। At the end of the day आपको ये सोचना नहीं पड़ेगा कि किस तरीके से हम प्लान करें। जैसे लास्ट में आने के बाद हर बच्चे का एक ही सवाल होता है कि सर अब क्या करें, अभी का क्या स्ट्रैटेजी होना चाहिए। तो उस समय में जाकर ये सोचना ना पड़े, अभी से इस स्ट्रैटेजी को अपना लो। This many days will be more than sufficient to finish off your math syllabus. This many days, अगर ये बात आपके दिमाग में बैठ गया तो ये आपके लिए ज़रूरी चीज़ें हैं। इस तरीके से अब स्टडी मटेरियल के लिए मैं बाद में बता दूंगा, इसमें सब अलग-अलग तरीके से अलग-अलग स्टडी मटेरियल पे कौन सी किताबें बनानी चाहिए, क्वेश्चंस कहाँ से करने चाहिए, किस तरीके के क्वेश्चंस करने चाहिए, उस पर हम बाद में बात कर लेंगे। फिलहाल के लिए मैं इस पे बात कर लेता हूं कि best way to study study is कि अगर आप सपोर्ट सिस्टम कहीं से ले रहे हैं तो उस पर सेल्फ स्टडी जरूर कीजिए। सेल्फ स्टडी कम से कम आप रखिए तीन घंटे, चार घंटे, तीन घंटे से चार घंटे जरूर होना चाहिए आपका सेल्फ स्टडी। और ये नहीं कर रहे हैं तब तो आप सेल्फ स्टडी ही कर रहे हैं, कहीं से वीडियो देखिएगा उसके बाद पढ़िएगा। ये नहीं कर रहे हैं तब तो बहुत ज़्यादा इसमें आ जाएगा। ये जरूर ध्यान में रखिए। मैथमेटिक्स के लिए आपको एक से दो घंटा अलग से हर दिन देना पड़ेगा। वो टाइम नहीं जो क्लास में कर रहे हैं, वो टाइम नहीं जो वीडियो देख रहे हैं, उसके अलावे खुद से संघर्ष करने का टाइम को मैथ्स के लिए आपको मैथ्स के लिए आपको हर दिन हर दिन आपको दो घंटे के आसपास, नियर अबाउट टू आवर्स हर दिन देना पड़ेगा अपने तरफ से। उसमें चाहे आप रिवीजन करो, उसमें चाहे आप ये क्वेश्चंस बनाओ, उसमें चाहे आप एलेवेंथ के आ, मतलब पोर्शन को बैकअप को कंप्लीट करो, जो बैकलॉग है उसको आप करो, लेकिन जो भी करना है हर दिन दो घंटे जरूर आप अपने तरफ से देंगे। अब यहां पर एक बात उठती है कि जो एलेवेंथ का छूट गया क्या, तो हमने आपको बोला कि 120 से 30 दिन में हो जाएगा। 120 से 30 दिन अगर हम पांच महीने भी लेकर के चलें, पांच महीने भी लेकर चलें, तो अभी अप्रैल चल रहा है, तो मई जून जुलाई, मई जून जुलाई अगस्त सितंबर तक में आपका तो खत्म हो जाएगा। अक्टूबर नवंबर दिसंबर जनवरी फरवरी, मतलब अगर एक सही सोच के साथ विदाउट वेस्टिंग टाइम, अगर every second every day you are going to invest in your making, मतलब अपने आप को बनाने के लिए अगर समय का संपूर्ण इस्तेमाल कर रहे हैं तो क्या कमी रह जाएगी बताइए।
जो आप ये सोच करके बैठ जाते हैं कि हमसे नहीं होगा। मैं कह रहा हूं कि 130 दिन will be more than sufficient. अब 130 दिन का मतलब हम अनवरत बिना रुके थके हर दिन क्लास कर ले। अगर 20 क्लासेस बोल रहा है एक एक घंटे का, तो हम तीन तीन घंटे का क्लास करें और बाकी दो दिन सिर्फ और सिर्फ सवाल बनाएं और फिर अगले बार उस पर क्वेश्चन के लिए जो भी डाउट्स हैं उसको क्लियर करें। अगर ये स्ट्रैटेजी हो तो इससे बेहतर क्या होगा? क्योंकि जब आप खुद से सवाल बनाते हैं, सेल्फ स्टडी में समय देते हैं, सबसे ज़्यादा सीखने को मिलता है। और वैसे किसी के बताए हुए क्वेश्चन से आपको लगता है हाँ ये बड़ा क्वेश्चन, फिर ये अरे ये बहुत बढ़िया क्वेश्चन, फिर ये बहुत बढ़िया क्वेश्चन, सारे क्वेश्चन के आप केवल शाबाशी देते रह जाते हैं। ये उसी प्रकार की बात हो गई जब आप कोई मैच खेल रहा होता है तो उसमें बाहर से बहुत अच्छे से बोलते हैं अरे क्या शॉट मारा है, अरे ये भी नहीं लगा क्या, और खुद जब खेलने जाते हैं तो पहले बॉल पे बाहर। मेरे साथ तो ऐसा होता है, मैं बाहर से देख रहा हूं तो बोलता हूं क्या खेल रहा हो यार, मुझे आने दो, उसके बाद मैं बताता हूं। और वहां गया, पहला बॉल छोड़ रहे हैं, दूसरा बॉल छोड़ रहे हैं, तीसरा बॉल टच नहीं हो रहा है। मतलब it's like when you are in the competition then you will feel the importance कि किस तरीके से ये काम करता है। क्लियर? ठीक है। तो अब क्या है, अब क्या है, अब क्या है कि यहां से आ, आपके पास अनाउंसमेंट पे आ जाते हैं। मैथ्स के लिए, मैथ्स के लिए मैं यहां पर आपके लिए क्लासेस लॉन्च कर रहा हूं। ट्वेल्थ के लिए क्लासेस लॉन्च कर रहा हूं। ट्वेल्थ क्लास के लिए फंक्शन से स्टार्ट करेंगे, फंक्शन से स्टार्ट करेंगे। पहला आपका फंक्शन से ही स्टार्ट करेंगे, ठीक है। इसको मेरा जो मतलब हमारे तरीके से जो बातें होंगी उसमें आपके पास एक क्लास में दो से तीन घंटे की क्लासेस चलेगी। एक क्लास का ड्यूरेशन होगा दो से तीन घंटे। और शुरुआत करेंगे तो आपके पास जो रूटीन है वो कहां से पहुंचेगा, हर वीक में कितने क्लास होंगे, हर वीक में दो से तीन क्लासेस लूंगा, तो दो से तीन क्लासेस। और आप फिर खुद ब खुद देखने लग जाओगे कि हाँ क्या होता है मैथ्स, जो परेशानी है आपकी कैसे वो परेशानियां दूर होती है। आपको यहाँ पर रूटीन मिल जाएगा कि किस वीक में आ, <clears throat> क्लासेस कब लगनी है, क्या डेट होना है, सारी चीजें आपको मिल जाएंगी, सारी चीजें मिल जाएंगी। अब आपको क्या चाहिए ये बताइए, अब आपको क्या चाहिए ये बताइए फटाफट। कोई और आपके पास <coughs> कोई और आपके पास ऐसी उम्मीद या ऐसा कुछ ये है? हाँ, एक वो हो सकता है कि सर पढ़ाने के बाद इसमें क्वेश्चन बैंक, मतलब एक काइंड ऑफ कुछ प्रैक्टिस करने के लिए क्वेश्चंस का कलेक्शन भी दे दीजिएगा। If you may ask I can provide you the questions, otherwise जो भी जहां से भी आप पढ़ रहे हैं पढ़ते रहिए, कहीं कोई दिक्कत नहीं है। So I will provide you. Function start करेंगे, बोलोगे सर रिलेशन समझ में नहीं आता, तो रिलेशन जो है हम लोग उसको कभी पढ़ लेंगे जब यहाँ पर फंक्शन आगे बढ़ने लगेगा, आप जब जुड़ जाएंगे तब उसके बाद हम रिलेशन पे आएंगे, लेकिन शुरुआत करेंगे फंक्शन से। और पहला टॉपिक पहला टॉपिक मैं बता देता हूं आपको, डोमेन होगा। पहला टॉपिक आपका डोमेन होगा। Domain, how to find the domain, domain of definition, domain of definition. सीधा हम यहां से आएंगे, domain of definition of any function, domain of definition of any function. Then आप लोग बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम फेस करते हैं रेंज में, रेंज में, रेंज में। तो we will be talking about range of the function. I will be giving you in the pieces, वैसे टुकड़े टुकड़े करके दूंगा जिसमें आपको बहुत आसानी होगी। मैं मोटा मोटी बता रहा हूं, but I will be starting of the session with the domain of definition, domain of definition. कुछ इंपॉर्टेंट फंक्शंस हैं जिसको समझने में बहुत दिक्कत होती है, तो वो सारी चीजें आएंगी और कंप्लीटली डिटेल में आएंगी, कंप्लीटली डिटेल में। तो ट्वेल्थ के लिए बैच बहुत जल्द शुरू होगा। जो भी बच्चे आप यहां पर कंटिन्यू करना चाहते हैं जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा। उन सारे दोस्तों में भी शेयर कर दीजिएगा इस जानकारी को कि बहुत जल्द we are going to come up with the session of mathematics for JEE 2023। ठीक है, ऑल द वेरी बेस्ट, पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। God bless you.